NEET की परीक्षा में लगातार फर्जीवाड़े सामने आ रहे हैं। परीक्षा के पेपर लीक होने से लेकर अब तक कई बड़े खुलासे हो चुके हैं। इन सब के बीच नीट की परीक्षा फिर से करवाने की भी मांग उठ रही है। परीक्षा में पास हो चुके छात्र इन सब बातों से बेहद परेशान हैं और उन्होंने पीएम नरेंद्र मोदी से गुहार लगाई है। छात्रों का कहना है कि दो से तीन साल तक उन्होंने दिन रात मेहनत की और परीक्षा में सफलता प्राप्त की। अब फिर से परीक्षा करवाने की बात उठ रही है और यह ज़रूरी नहीं कि जो बच्चे पिछली बार परीक्षा में बेहतर मार्क्स लाए वो फिर से बेहतर कर सकें। इंदौर के छात्रों ने पीएम मोदी से गुहार लगाते हुए एक ज्ञापन संभागायुक्त दीपक सिंह को सौंपा है। पेरेंट्स ने इस ज्ञापन में निवेदन किया है कि हमारे बच्चों ने दो से तीन साल की कड़ी मेहनत के बाद इस कठिन प्रतियोगी परीक्षा में सफलता अर्जित की है। उनके इस प्रयास से शहर एवं प्रदेश का नाम राष्ट्रीय स्तर पर रोशन हुआ है। उनकी यह सफलता बिना किसी गलत तरीकों के उपयोग और उनके शिक्षकों और स्वयं के प्रयास का परिणाम है। ऐसे में पुनः परीक्षा का निर्णय होने की स्थिति में उनके मनोबल और उत्साह पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा और उन्हें मानसिक रूप से कष्ट होगा।